इंडिया का नमपर वरी चुपकर, एंडिया चुपकर दोस्तों, जैसे के आप दीख रहे हैं, मैं हूँ अपने जोलपुर के सबसे खुबसूरन प्लेस, दुआ धार, घेरा खाट यह सारे बच्छी जो मेरे आप पढ़ने आते हैं, उनको पता होगी यह जगे दोस्तों, एक बात में आपसे कहना चाहता हूँ, लाइफ में, हम जो एक word यूज करते हैं, कास, वो word हमारे लिए कितना महब्त है, अगर आपको नहीं बदाना ये कास क्यों यूज कर रहे हैं, और कास हमें कितना यूज करना है, कितना नहीं, क्या जिंदिगी हमारी इस कास प मेनत किये, फिर भी में वो सफल नहीं हुआ, ऐसा क्यों, यह स्टोरी आप जरूर सुरिए, दोस्तों हुआ क्या, एक अमेरिका में एक कारपेंटर था, वो घर बनाया करता था, एक कंपड़ी के लिए, और उसने सोचा कि आप 35 साल हो गया, छुट्टी ली जाए और रेटार् लेटी, तो एक काम कीजिए, एक आखरी घर और बना दी, तो बस यह आखरी प्रोजेक्ट, हम चाहते ही कि आप बनाए, तो क्योंकि बहुत उसके साथ बहुत अच्छा रहा, तो उसने बुला, मैं बहुत को मना तो करनी सकता, तो दोस्तों उसने किया क्या, उसने पर आउट होना था, वो सही नहीं हो, और जब बना दिया घर, बॉस के बास गया, और बॉस के बास जाने पर उसने बुला, कि लीजे बॉस मैंने अपने घर बना दिया है, अब मैं चाह सकता हूँ, तो बॉस ने उसके लिए एक पार्टी अरेंज की थी, क्योंकि फेरवेल पा कि आखरी घर, आप अपने हाथ से खुद बनाया आपका, एक हमाई तरब से कंपणी की तब से आपको गेट, दोस्तों आप फिलीब नहीं करेंगे, कि वो इतना जादा वो हैरान हो गया, और इतना जादा वो विचार धुखी हो गया, कि उसने सोचा कि मैंने इस आखरी कड में कोई महनत नहीं की थी, कि कास, अगर मुझे पता होता, कि एक घर मेरे लिए बनना है, तो मैं बहुत महनत कर लेता, और महनत करके इस घर को मैं एक नया रूप देता, पर कास, तो दोस्तों देखा आपने, ये कास सब्दा आया ना, कितना गल्दी की, कितना गलत किया, ज जब उसको इतना बड़ा घर, कंपडिक जब से गिफ्ट में मिला, और उसके सोचा कि अब महनत क्या करना, आप तो जिंदी की पर कर लिया है, जीवन में कास सब्दा आने मत दो, हर दिन, हर एक छण आपको उतनी महनत करनी है, जितने आपने दिन में किये, जितनी आपको र जब आग रहा है, तो उसको ज़रू सब्सक्राइब कीजिएगा, और बताएगा, मैं ऐसी नहीने जगे पर आपके आपके लिए ऐसे वीडियो बताओ, थेंक्यू बेरे कच, अर्थ